हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। KGMU नर्स भर्ती 2022, जी हाँ दोस्तों, KGMU में नर्सिंग की वैकेंसी आ रही है। संविदा पर दोस्तों 2500 वैकेंसी आ रही है। Staff nurse, ANM, lab technician, pharmacist, ward boy, group D की यहाँ पे वैकेंसी आ रही है। आप लोग यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो 8 जून की नई अपडेट निकल के आ रही है। KGMU में संविदा पर होगी ढाई हज़ार भर्तियाँ। यहाँ पे दोस्तों नोटिफिकेशन डेट भी आ चुकी है, तो मैं आपको इस वीडियो में KGMU के बारे में कितनी वैकेंसी आ रही है, परमानेंट है या संविदा है, कौन-कौन से लोग अप्लाई करेंगे, कौन सी पोजीशन है और नोटिफिकेशन कब आएगी, आपको दोस्तों KGMU के बारे में बिल्कुल ए टू जेड सारी जानकारी देंगे। इसके अलावा दोस्तों दूसरी बड़ी खबर निकल के आ रही है यूपी एनएम 9212 पदों पर, जिसका दोस्तों डीवी यहाँ पे चलने वाला है कल से 9 जून 2022 से दोस्तों डीवी चलेगा। इसके बारे में दोस्तों नई अपडेट निकल के आ रही है कि सत्यापन कार्य में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ड्यूटी लगाने से छः जिलों के फार्मासिस्ट यहाँ पे नाराज़। तो ये दोस्तों आज की डेट में, आज है 8 जून और मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा। दो बड़ी खबर निकल के आ रही है दोस्तों, एक KGMU में भर्ती है और एक दोस्तों यहाँ पे anm से रिलेटेड अपडेट निकल के आ रही है। तो दोनों, दोनों न्यूज़ यहाँ पे हम आपको कवर करेंगे, तो हमारे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। अभी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सबसे पहले हम बात करेंगे KGMU के बारे में, तो चलिए प्रूफ हम आपको दिखा देते हैं। अभी दोस्तों आप लोग देख सकते हो Amar Ujala e paper, Amar Ujala e paper Lucknow city, my city आपको चूज करना है। और आज है दोस्तों 8 जून 2022, माई सिटी अमर उजाला। यहाँ पे आप लोग देखोगे तो यहाँ पे देख सकते हो बुधवार 8 जून 2022 लखनऊ। तो दोस्तों लखनऊ सिटी माई सिटी आपको चूज करना है। यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हो KGMU में संविदा पर होगी ढाई हज़ार भर्तियाँ। तो दोस्तों आठ जून, आठ जून माई सिटी आपको लखनऊ सिटी का ई पेपर अमर उजाला चेक करना है। आज की डेट में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ पे कटिंग आप लोग देख सकती हो, KGMU में संविदा पर होगी ढाई हज़ार भर्तियाँ, माई सिटी रिपोर्टर। ये दोस्तों नई अपडेट है, अच्छे से आप लोग देखिए। लखनऊ KGMU में कर्मचारियों की कमी दूर होने वाली है। संस्थान में संविदा के आधार पर ढाई हज़ार भर्तियां होंगी। कार्य परिषद की बैठक में इसकी मंजूरी मिलने के बाद वर्क ऑर्डर भी जारी कर दिया गया है। ये बहुत ही नई अपडेट है कि इसका दोस्तों वर्क ऑर्डर भी जारी कर दिया गया है। अगले 2 से 3 महीने में यह प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। कार्य परिषद के निर्णय के अनुसार अब जेम पोर्टल पर मौजूद एजेंसी ही श्रम शक्ति दे सकेगी। अब जेम पोर्टल की अनिवार्यता भी पूरी की जाएगी। KGMU में इस समय 4500 के करीब कुल बेड हैं। वहीं डॉक्टरों के अलावा सहयोगी स्टाफ की कमी से काफ़ी कर्मचारी काफ़ी काफ़ी कर्मचारी संविदा पर रखे जाते हैं। इस समय यहाँ nurse, pharmacist, technician, ward boy, clerk और चतुर्थ श्रेणी ग्रुप डी समेत अन्य पदों पर पैंतीस सौ नियमित और छः हज़ार पाँच सौ के करीब संविदा कर्मी हैं। इसके बावजूद कर्मचारियों की कमी बनी रहती है। इस वजह से ये नियुक्तियां की जा रही हैं। सभी पदों पर अब जेम पोर्टल पर पंजीकृत एजेंसी ही कर्मचारी दे सकेंगी। कुल सचिव आशुतोष कुमार द्विवेदी के अनुसार शासन आदेश का पालन करने के लिए जेम पोर्टल पर पंजीकृत एजेंसी को ही कर्मचारी देने की जिम्मेदारी दी गई है। ऐसे में पुरानी एजेंसी को बदला गया है। हालांकि वर्तमान कर्म हालांकि वर्तमान कर्मियों को बदला नहीं जाएगा, ऐसे में कोई परेशान ना हो। तो दो से तीन महीने के अंदर दोस्तों यह संविदा पर भर्ती होने वाली है। KGMU यह भर्ती नहीं करेगी। इसके अलावा दोस्तों जेम पोर्टल पर, जो जेम पोर्टल है उस पर जो भी यहाँ पे अलग से कंपनीज होंगी वे आपकी कंपनीज भर्ती करेंगी। तो अभी KGMU ये भर्ती नहीं करेगा, लेकिन दोस्तों बता दें अलग से यहाँ पे जेम पोर्टल के माध्यम से नई भर्ती यहाँ पे निकाली जाएगी, KGMU के लिए निकाली जाएंगी। और पच्चीस सौ वैकेंसी होगी, जिसमें दोस्तों नर्सिंग की वैकेंसी होगी, फार्मासिस्ट की यहाँ पे vacancy, technician, ward boy, clerk और ग्रुप डी की यहाँ पे और भी बहुत सारी पोजीशन पर पच्चीस सौ पदों पर दोस्तों ये भर्ती संविदा पर KGMU के लिए यहाँ पे होने वाली है। बाकी दोस्तों आगे जैसे ही नई अपडेट मिलेगी मैं वीडियो बना दूंगा। अभी यहाँ पे देख सकते हो ये सबसे अच्छी और सबसे बड़ी खुशखबरी है। कार्य परिषद की बैठक में इसकी मंजूरी मिलने के बाद वर्क ऑर्डर भी जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों वर्क ऑर्डर यहाँ पे जो है जारी कर दिया गया है। दो से तीन महीने आप लोग वेट करिए, हंड्रेड एंड टेन परसेंट ये भर्ती आने वाली है। पच्चीस सौ पच्चीस सौ पदों पर संविदा पर दोस्तों KGMU के लिए भर्ती यहाँ पे होने वाली है। तो ये दोस्तों नई अपडेट थी, मैंने आपको प्रूफ दिखा दिया है, आप लोग जाके देख लेना अगर आपको विश्वास नहीं है। बाकी यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। अब यहाँ पे दोस्तों दूसरी बड़ी खबर आप लोग देखिए, सबसे पहले ऊपर लखनऊ सिटी मेन पेज, और यहाँ पे आप लोग देखोगे लखनऊ बुधवार आठ जून दो हज़ार बाईस, पेज नंबर फाइव पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। पेज नंबर फाइव बुधवार आठ जून दो हज़ार बाईस। तो बिल्कुल दोस्तों ऑफिशियल अपडेट है, कोई फेक यहाँ पे न्यूज़, मैं फेक न्यूज़ की जानकारी नहीं देता हूँ, तो ये आप लोग याद रखो, इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल जो लेटेस्ट अपडेट होता है इसकी इन्फॉर्मेशन हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों दी जाती है। तो मैंने आपको KGMU के बारे में जानकारी दे दी है। अगर किसी भी बच्चे को KGMU से रिलेटेड यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, किसी भी दोस्तों को, अगर आप लोगों को KGMU से रिलेटेड जो यहाँ पे पच्चीस सौ वैकेंसी आ रही है इसके बारे में कोई एक क्वेरी है, कोई प्रॉब्लम हो रही है तो नीचे कमेंट कर देना, मैं रिप्लाई देने वाला हूँ। बाकी यहाँ पे देखिए यूपी एनएम नौ हज़ार दो सौ बारह पदों पर ये दोस्तों नई अपडेट निकल के आ रही है। यूपी ट्रिपल एस सी एन की यहाँ पे जो है नौ जून दो हज़ार बाईस से दोस्तों इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है। इसी के बारे में देखिए बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि सत्यापन कार्य में ड्यूटी लगाने से छः जिलों के फार्मासिस्ट नाराज, फार्मासिस्ट फेडरेशन ने स्वास्थ्य महानिदेशक को लिखा पत्र। इनका कहना क्या है, लखनऊ प्रदेश में यहाँ पे देखो, प्रदेश में स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला anm की नियुक्ति प्रक्रिया बुधवार से शुरू हो रही है। चयनित अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों के सत्यापन कार्य में छः जिलों के फार्मासिस्टों की ड्यूटी लगाई गई है। इससे जहां उनमें नाराजगी है, वहीं संबंधित जिलों के अस्पतालों में दवाओं का विवरण जो है बंद हो जाएगा। वितरण यहाँ पे वितरण है, वितरण बंद हो जाएगा। फार्मासिस्ट फेडरेशन ने आपत्ति जताते हुए स्वास्थ्य महानिदेशक को पत्र लिखा है। प्रमाण पत्रों के सत्यापन कार्य में लखनऊ, रायबरेली, हरदोई, सीतापुर, उन्नाव व बाराबंकी जिलों के चार चिकित्सा अधिकारियों व छप्पन फार्मासिस्टों सहित करीब सौ से अधिक कर्मचारियों की ड्यूटी यहाँ पे लगाई गई है। तो दोस्तों आज आज है आठ जून, आज से यहाँ पे दोस्तों आप लोगों के डीवी स्टार्ट के स्टार्ट होने वाला है। और इसी के बारे में देखिए ये नई अपडेट निकल के आ रही है। यहाँ पे आप लोग देखोगे आगे बोला गया कि स्वास्थ्य विभाग के निदेशक प्रशासन डॉक्टर राजा गणपति आर ने संबंधित जिलों के सीएमओ को कर्मचारियों को सत्यापन कार्य में भेजने के निर्देश भी दिए हैं। इसकी जानकारी पर फार्मासिस्ट फेडरेशन के प्रदेश अध्यक्ष सुनील यादव ने उच्च अधिकारियों को लिखे पत्र में कहा कि फार्मासिस्टों की ड्यूटी लगाने से दवाओं का वितरण प्रभावित होगा। फार्मासिस्ट टेक्निकल पद है, इसे मिनिस्ट्रियल कार्य में नहीं लगाया जा सकता है। उन्होंने मांग की है कि अस्पतालों का संचालन बनाए रखने के लिए फार्मासिस्टों और डॉक्टरों को सत्यापन कार्य में न लगाया जाए। उधर स्वास्थ्य महानिदेशक डॉक्टर वेदव्रत सिंह ने कहा कि सत्यापन कार्य से दवा वितरण न प्रभावित हो, इसका ध्यान रखा जाएगा। तो ये दोस्तों देखिए नई अपडेट थी और आज से दोस्तों, आज है बुधवार, आज से यहाँ पे आप लोगों का सत्यापन कार्य लगने वाला है। डीवी यहाँ पे स्टार्ट है, डीवी दोस्तों स्टार्ट हो चुका है आज से। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यूपी anm नौ हज़ार दो सौ बारह पदों के लिए स्टार्ट हो चुका है। इसी के बारे में यहाँ पे छः जिलों के जो फार्मासिस्ट है दोस्तों नाराज़ हैं। तो बाकी आप लोगों की डीवी स्टार्ट हो चुकी है, अच्छे से आप लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराइए। और KGMU की दोस्तों नई भर्ती आ रही है, जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी वीडियो आपको मिल जाएगी। इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। धन्यवाद।